इस हिटलाइन के प्रायोजक हैं स्वास्त के छेत्र में 40 वर्सों से अनुवरत सेवा परदान करता कवीता मेडिसिन्स आपके अच्छे स्वास्त की काम ना करता है बरवड इस्थित 100 वर्स पुरानी काजी माली हाडवेर में हाडवेर के सभीत पाद के अलावा गिरनाइट, मार्बल वगरा उपलब्द तो कहीं और क्यू जाना सिर्फ काजी माली हाडवेर हड़ी जोडवा नस संबंदी रोगों के इलाज के लिए परसीद आर्थोपेडिक सर्जन डॉक्टर रितेश कुमार सिन्हा द्वारा संचालित सिहोडी का पावित्री हॉस्पिटल नमस्कार आप देख रहे हैं गिरिडी का बेहद लोग प्रिया एवं विस्वश्निय न्यूस चैनल सिटी न्यूस मैं अंकिता परद्यार आप सभी दर्शकों का स्वागत कर दी हूँ सिटी न्यूस के इस अंग में तो चलिए पहले नजर डाल लेते हैं आज की सुर्खी ओपर राम नॉमी को लेकर बड़ा चौक से जिला प्रिश्वास्ता ने निकाला फ्लैक मार्श डिसी एस्पी समेत कई अधिकारी वोब हारी संख्या में पुलिस जवान भी रहे मौजूद इधर विबिन प्रखंजों में भी फ्लैक मार्श निकाल कर राम नॉमी परविदी ववस्ता को लेकर ज्चौक की गई ही तायर रेजिस्ट्री ओफिस में जमीन रेजिस्ट्री करवाने आए कुछ लोगों ने किया हंगाबा रेजिस्ट्री ओफिस करवियों पर घुस मांगने का लगाया आरो अवनी बंदक के साथ की धक्का मुख्य बिंगबाद के उचाड़ी के पास वनवी भाग की टीम ने अव्याद बोल्डर लोड हाईवा को किया चप बिंगबाद थाने को किया सपोर्ड कुलिस कर रही है च्वाच परताल भुपाल से भारत यात्रा पर साइकल से निकली आसा मालवी पहुची गिरड़ी इनवल क्लब ने काजन ब्रू होटल में किया स्वागत आरके महिला कॉलेज में हुआ मोटिवेशनल स्पीश देभर के लिए भी रवाना और गिरड़ी रेल्वे स्टेशन पर माल गाड़ी से कोईला चोरी करने वाले दो लोग होई गरफतार गपत सुषना के आदहार पर की गई कारवाई दोनों को अपने साथ मधुपो ले गई रेल्वे पोलिस अब खमरेन स्टार से राम नामी परव को लेकर मंगलवार को जीला प्रसासन की और से बड़ा चोक से सहरी शेत्र में फ्लैग मार्च निकाली गई फ्लैग मार्च में उपाय उत्नमन प्रेस लखड़ा पुलिस अधिशा कमित रेनू एसे विलसन भेंगरा परिसिच्छू आई एस उतकर्षि कुमार स्टीम विसावदिप खलको एन डी सी सुदेश सिंग, SDPO, अनिल कमार सिंग, धाना प्रभारी, राम नारायन, चौदरी समेट कई प्रशासनिक अधिकारी वा पुलिस अधिकारी मौजू थे फ्लैग मार्च की सुरुआते सहरी शेत्र के बड़ा चोक से किया गया जो सहर के मुस्लिम बाजार, पदम चौक, बजरंग चौक, मकटपूर चौक, काली बाड़ी चौक, तावर चौक, अमबेटकर चौक, नेतजी चौक होते हुए पहुचा इस दौरान D.C.S.P. समेत अन्ये अधिकारीों ने आम जनों से रॉमनोमी का परवशांतीपूर्ण तरीके से मनाने की अपेल किया अधिकारीों ने आपसी भाइचारा बनाए रखने से सान्ती सोहार्द रूप से रॉमनोमी का तहवार मनाने के लिए अपेल किया महल बिगारने वालों पर पुलिस की पैनी नजर बनी रहेगी. विवार को सेंट्रल पीस कमीटी और सभी संबंदित अखाड़े और समीति के सदस्य हैं, उनके साथ में बैठा कुई है। हम लोग आशा करते हैं कि प्रसाशन की तियारी जिस तरह से विदेवास्ता को लेके पूर जोर है। उसी तरह से सभी अखाड़े और समीति अपने तियारी करें। और तियारी से हम लोग भी आशा करते हैं कि वो बिल्कुली अनुशाशन के महाल में और एक सहार्दिकुरे महाल में टिहार को मनाएं। इसके सम्मन्द में सुरक्षा सम्मन्दी जो भी कारवाई करनी हैं। ड्रोन कैमरा, वीडियोग्राफी, स्टिल फोटोग्राफी, मेजिटेट्स और परियाब किसंद्धिया में पुलीस बल और मेजिटेट्स की परतिनक्ति वो हम लोग कर रहे हैं। और इसके साथ ही जो नागरिक सुधाएं जैसे भी पेजल, उनके लिए मंच, एम्बुलेंस, आकासमुता किस्तिती में फायर, एम्बुलेंस, मेडिकल फिसिलिटी उसका भी अम लोग प्रोविजिन कर रहे हैं। जो कि किसी भी त्यहार को मनाने में, सिविल सोसाइटी और जो भी कम्यूनेटी है, उनकी भागिदारी काभी महतपून होती है। तो हम लोगों ने पुलीस मित्तर के तौर पे वारेंटियर्स और युगा साथ हैं को भी इसमें जोड़ा है। तो हम लोगों को तेहवार के पुलीस ने लोगों को तहवार के मौके पर पुखत का सुरक्षा ववस्था प्रदान के जाने का एहसास कराया। इस क्रम में फ्लैग मार्च थाना परीसर से सुरू होकर अहिलियापूर, सिंगपूर, देपूर वा परवतपूर गाओ का भ्रहमन करते हुए वापस थाना लोटाए। इस दोरां धाना प्रभारी ने आमजनु से मिलकर आपसी भाई चारगी बनाये रखने के साथ सांथी सोहार्द रूप से रमनौमी का तहवार मनाने की अपिल की। उन्होंने कहा कि पुलिस रमनौमी के मद्दे नजर पूरी तरह मुस्तैद हैं उन्होंने कहा कि फ्लैग मार्च निकाल कर इलाके में सांथी विवस्था बरकरार बुनाये रखते हुए उक्ते पर्व को आपसी सोहार्द वातवनन में मनाने को लेकर लोगों से अपिल किया उन्होंने कहा कि आसमाजिक तत्वों पर प्रिशासन की पैनी नजर रहेगी और वाहों पर ध्यान नहीं देना है वही सांसी ववस्था भंकरने बाले आसमाजिक तत्वों के उपर कड़ी कानूनी कारवाई की जाने की बात कहीए जमीन की रेजिस्ट्री के नाम पर अवैद वसूली का आरोप लगाते हुए मंगलवार को जंडा मैदान के समेप रेजिस्ट्री आफिस में कुछ लोगों ने जम कर हंगा मक्या इतना ही नहीं जीला निभंदन पदधिकारी के साथ धका मुक्य भी की गई इस भावत सिर्सिया निवासी किसंद सिंहा ने बताया कि वबेंगाबाद के करिंपूरा निवासी शोभा चौधरी की जमीन खरीद रहा है लेकिन जमीन की रजिस्ट्री कराने के लिए रजिस्ट्री आफिस में पदधिकारी बाकर्मियों के दोरा वैधरूप से रुपए की मांग की जा रही है और बिना रुपए दिये रजिस्ट्री नहीं की जा रही है बुद्या की से लेकर कई बार वे लोग रजिस्ट्री आफिस का चक्कर काट रहें लेकिन बार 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 उन लोगों को घुमाया जा रहा है बुद्या की चौधरी परिवार में 6 अपरेल को एक साधी है और उन्हें रुपए की दरकार है इसलिए वे अपनी जमीन बेच रहें लेकिन रजिस्ट्री नहीं होने के कारण उनके परिसानी बढ़ गई है है वे इसलिए डियुट नामसे जमीन तौर नाम से हो यह को जमिन अधला छत्राल करेदेंस यूज Alors जमीन बेचें क्या करें पर ऊंद्भी का इन्धिली करें की नाम-मषच्छट आव है सबॉत दें हो भी है और पीजिती जमीन रहे हैni उसका जो सरकारी सिर्फ सरकारी हिसंद है उसके बाद वह हैं इसके बाद हम वह कागे हं वहां से पैसा मिलता है उस मजा का महां को सब्कार qua जब् этим है हम बोलें कितना चाहिए बोलना है हूँ जो इसे अमर सीनस बात के लिए हम को चाहिए तो हम का आज से पैसा तोड़ के लाएंगे जो में एक लाग रुप्य दे इनको काने मतला ठीक है आप पैसा लेते हैं सबसे लेते हैं सब हमने दे पाएंगे मेरा जैन्मीन जमीन मेरा इनका घर में साधी है पुछ ही इनका कागज गलात है सही है हम लोग अगरना चाहिए तो जो बनाया है उस बेलुएशन से हम ज्यादा वेलुएशन दिये उससे कम थोड़ें दिये अगर आपके मुसार बनता है तो गिरीटी का सब मोजा का सब जमीन का दाम 20 लाग रुपे कौन सा खाता रखवा है जिसका आप लोग काम के लिए करनपूरा है थाना आपका वेंगाबद अंचल कर्याले वेंगाबाद है खाता नमर चोगदा है प्लोट नमर 303 है हम लोग का लही पे पर लगाए 30 डिसमील का रश्टी है इनका कहना है कि एक लग रुपी हम को चाहि रश्टी करें तन्य करें हम लोग यहां से फिर आवेदान उपाहित महों देपस जाएंगे किस कारण से हम लोग का रोका गिया है रश्टी क्यों रोक रहे है मेरा मेरा क्या गल्ती है हम लोग क्या गुना की है हम लोग क्या कमी है अगर पेपर में कमी है तो हम रश्टी नह वन विभाग के टीम ने मंगलबार को ज़ाजी के पास से अवैद बोल्डर से भरा एक हाइवा को जब्त किया है जब्त हाइवा को वेगबाद पुलिस को जिम्मा दे दिया है मामले की ज़ाज के लिए वेगबाद पुलिस ने जीला खारन विभाग को इसकी सूचना दे दिया गया है बताया जाता है कि वन विभाग के एसी एफ शुवेंदु कुमार के नेतरित में जाच अभ्यान चुलाई जा रही थी इस बीचो धरी परसन के रास्ते से अवैद बोल्डर लदा हाइवा गुजर रहा था एसी एफ के निर्देश पर हाइवा का जाच किया गया जाच बोल्डर का चाला नहीं किया गया संदे पर वन्विभा की टीम ने काला बोल्डर से भरा हाइवा को जब्द कर बिंगबाद पुलिस को सौब दिया के है बताया जाता है कि इंडिनो अवायद खनन का पत्थर हाइवा से क्रिशर मसीन में पहुचाया जाता है जाज की क्रब्बे पकड़े जाले पर हाइवा चालक फरजी चौलान दिखा कर निकल जाता है वन्विभा की टीम ने मुखे रूप से वनपाल विश्वनाज सिस्सिंग वन्डक्षी दिवाकर्टाती आसिस्स मिस्रा आधी शावू थे भारत की अत्रा पर भोपाल से निकली साइकलिस्ट आशा मालविया के सम्मान में मंगलवार को इनर्विल क्लब के द्वारा एक कारिक्रम का यूजन होटल गार्डन व्यू में किया गया बताया गया कि महिलाश शक्तिकरन का संदेश फैला ने और महिलाओ की सुरक्षा पर लोगों को सिक्षित करने के लिए या पूरे देश में साइकल से घूम रही है इसकी जानकारी उडिसा के एक इनर्विल क्लब मेंबर ने अंतराष्ट्रे इनर्विल संपादि का प्रभार अगुननधन को दी इन्होंने आशा मालविया का संपर्क जमशेदपुर और राची के इनर्विल क्लब ओम से करवाया जहां उनका भव्य स्वागत और सम्मान किया गया साथ ही इन्हें इनर्विल सदस्यों के द्वारा सहयोग भी दिया गया राची में या मुख्यमंत्री हिमन सोरिन और डारेक्टर जनरल ओफ पुलीस से भी मिल चुकी है वह बोकारो होते हुए गिरिडी पहुची है और इनर्विल क्लब गिरिडी के द्वारा उसकी मेजबानी की गई कलब के द्वारा एक सर्टिफिकेट दे कर उनको सम्मानित किया गया साथ ही भेट स्वरूप, इनर्विल, लोगो छपा हुआ कॉफी मग एवं कलब फ्लैग दिया गया उनके आगे के सफर के लिए कुछ खाने की चीजे और सहयोग राशी भी दी गई इसका समापई करने वाली हूँ, और मैं सभी भारत देश की मैलाओं को ये मेसेज देना चाहती हूँ कि जिस तरह मैं आकेले भारत भूम सकती हूँ, मैं सुरक्षित हूँ, उसी जगए, आप भी सभी जगे सुरक्षित है साथ ही आज के यंगेस्टर के लिए भी मेरा ये मेसेज है कि आज के यंगेस्टर छोटी सी प्रॉब्लम्स को लेके आशा हमारे संपर में आई जब वो औरजा से निकली थी और मैंने जमशेदपूर और रांची क्लब्स के उसका संपर कराया और आज यहां आई हैं और इसके बाद इसका जारकंड यात्रे यहीं खत्म होता है और इसके बाद वो बंगाल प्रवेश करेंगी और जैसे कि मैंने अपने क्लब मेंबर्स के सामने कहा आज मैं गिरिडी वासियों के सामने भी कहना चाहेंगी कि इनर वील एक इतनी बड़ी महिला संस्था है कि आशा जहां भी भारत में जाएं इनर वील मेंबर्स उसके साथ खड़े रहेंगे यह आश्वासन मैं देना चाह गिरिडी भले ही छोटा शहर हो पर जब हम लोग यहां से इतना सारा कारिक्रम कर सकते हैं और आशा जैसी लड़की भी हमारे शहर में आ सकती हैं तो हम जरूर जानते हैं कि आगे और भी नवील मेंबर्स इसका साथ देंगे आशा आपको आगे की सफर के लिए बहुत सारी शुक कामना है गिरिडी क्लब आप पर बहुत गर्ब करता है भारत ध्रमन के लिए भोपाल से निकली 24 वर्सी आसा मालवी को मंगलवार को गिरिडी के आरके महिला कॉलेज में आकर छात्रों को मोटिवेट कर ट्रेडिद किया इस कारिक्रम को इनविल क्लब ने और्फनाइस किया था तता अध्यक्सता आरके महिला कॉलेज की प्रचारे चौक्टर मधुसरी सेंस सन्याल कर रही थी मन संचालन प्रॉफेसर नम्रता साहू कर रही थी कारिक्रम के शिर्वात प्रचारिय के त्वारा आसा मालिय को बुक के भेज कर वासॉल और हा करके आगया अपने वक्तवे में आसा मालिय ने कहा कि देश में लड़किया कमसोर नहीं है विदेश के लोग कहते हैं कि भारत में महिलाए असोरक्षित परंतु मैं साइकल के माध्यम से पूरा भारत भ्रहमन कर रही हूँ मुझे पूरे देश में कहीं वियासा नहीं लगा कि लोगों का नजर्या लड़कियों के प्रती खराब है उन्होंने आगे बताए कि लड़किया कुछ भी कर सकते हैं उन्हें समस्तिया को छोड़कर अपने लक्ष पर ध्यान केंडरित करना चाहिए जीत उन्हीं मिलेगी इस अफसर पध्यक्षी भासन में प्रचारिय मधूसरी सेंस नियान ने कहा कि आसा जी की आने से हमारी कॉलेज की जात्रा में जोस वा उच्सा का संचार हुआ है धनिवाद ग्यापर ने प्रोफेसर इंचार्ज प्रोफेसर शोसिल कुमार राय ने कहा यासा जी की जितनी भी तारिव की जाए वह कम है इन्होंने बता दिया कि बेटी किसी से कम नहीं है इस कायर्प्र में डॉक्टर नीलम सिन्हा, डॉक्टर इंदुकुमारी, डॉक्टर संधित सिन्हा, डॉक्टर कियन, शर्मा, डॉक्टर आतेश रंजन, प्रॉफेसर महीस अमन, प्रॉफेसर तंचन, प्रॉफेसर अर्चना तता समस्त सिक्षिद्दर, करंचारी और संक्या में च्छात्राय उपस्तित थी अब तक 12 स्टेट अभी तक वो कवर कर चुकी है और इसी सिलसिले में उन्होंने चारकुंद में आके गिरिडी शहर को भी टेच किया है तो आज हमारे महाविद्दाले में वो आई थी और हमारी चात्राएं उन्हें देखे इतनी इस्पायड हुई उनका आना सही में सार्थत था इनर्वी क्लब ओफ गिरिडी ने ये दवस्ता की उन्हीं लोगों ने उनको ले आए हमारे पास उनके सदसे हमारे पास ले आए गिरिडी रेलवे स्टेसन पर खड़ी माल गाड़ी से कोईला चोरी करने वाले दो लोगों को मगलवार को रेलवे पुलिस ने गिरफतार किया गिरफतार आरोपी जर्य गादी निवासी मुम्ताजम सारी और विक्रम राम को मधुपूर रेलवे पुलिस ने रासत में लेकर मधुपूर चली गई उतैग है कि गरीडी रेलवे स्टेशन पर खड़ी माल गाड़ी से यह लोग कोईला की चोरी करते थे जिसकी सूचना पर मधुपूर रेलवे पुलिस ने छापे मारी की और दोनों को गरफतार कर लिया चापे मारी दल में आर्पीएफ के इंस्पेक्टर देवनाथ और गरीडी रेलवे पुलिस के असाई जुते इंडर कुमार समेथ काफी संख्या में आर्पीएफ के जबान फ्रावू थे भागपा माली नीतर राज्यस सिन्हा के नित्रत में मंगलवार को नगनिगम शेद्र के वाड नमबर 22 के स्याक्रोज जनता नगनिगम कार्याले पहुच कर पीजल की समस्या को लेकर नारे वाजी की इस दोरान विबिन मांगो को लेकर उपनगर आयवत को आविदन सौपा गया तैक कारिक्रम की अनुसार भारी संख्या में महिला वाप पुरुष नगनिगम परिशर पहुच कर गोल बंध होकर नगनिगम के कारिश्यली पन नारे वाजी की सौपेग आविदन में सुबेसाम प्लाई पानी देनी की मांग जिस वाज में खंडॉली जुलासे से पानी नहीं आता है समस्या से रूबरोही इस पर उने कहा कि निगम शेत्र अंत्रगत कुल 36 वाट है किन्तु पानी का पाइप सिर्फ 30 वाट में ही नेट्वक बना हुआ है जिसे कारण पानी सप्लाई में दिक्कत हो रही है उन्होंने कहा कि वाट 22 में जल पानी लोगों को मिलेगा इस बाबत र भाग में जनता की उपस्तिती में आंदोलन किया जाएगा मौकिपर मोहमद सलाउद्दिन इम्तियाज खान साहिल सहवाज इम्रान खान सूरज कुमार राम महिश इम्रान खान सलाम रिंको मुर्शित सल्मान सहवाज खान कलाम असर सैफ पंकच कुमार संकर राहुल कुमार स पस्ति थे प्रोग्लम है 36 वाड में सुबा साम पानी नहीं आता है वाड नमर 22 में आपका पाइप लगा हुआ लेकिन पानी नहीं है ऐसे कई वाड है जहां से पूरा गडबर इस्टि है सफाई नहीं है अकांच्छा दादर तरीके से काम नहीं कर रही है लगर निगम को देखना चाहिए ऐसे कई टेक्ट हाल्डिंग टेक्स के बारे में बात है लेकिन उसका पूरस नहीं दिया जा रहा था पूरा नगर निगम में आज हम लोग संकेतिक रूप से एक ग्यापंद ने आए हैं और 24 अपरिल को लगबक 10,000 आवेदन आम लोगों से लेकर नगर निगम को सौपेंगे और लगबक 2-4,000 लोग इसे काम से पुरा गेट को जान करेंगे नगर निगम उससे पहले अपना जो जो हम लोग लिखी दिये हैं लगबक 10, 11 चीज़ को लिखी दिये हैं वो सारा पूरा कर ले, नई तो अंदोलन चलता रहेगा भात्मा माले को अखिल भारती विद्यारती परिशत गेरडी के द्वारा गेरडी महाविद्याले में महाविद्याले काई का पुनरगचन किया गया जिसमें मन्चु संच्वालन उज्वल तिवारी एवव समापन भाषन अकास्ट्रिवास्तों ने किया इस दोरान अतीथियों के द्वारा एवव के पेना शोच स्वाम नीविवेकानन्द और विद्या की देवी माल सरश्वती को परिश पर अर्पित कर विद्वत उद्खाचन किया गया इस दोरान अभाविक के गेरेडी धनवात के विभाक संगचन मंत्री वविन बैचा ने संबोधित करते विकार करताओ को कॉलेज परिशर में बहतेद कारे किस प्रकार से हो और युवाओ को देश भक्ती के प्रतिक किस प्रकार से कारे किया जाएं सभी चीजों को बताया प्रमुख सूरज कुमार, SHD प्रमुख सूरज यादो सा प्रमुख पवन पंडिक, SFS प्रमुख राहुल मंडिल सा, SFS प्रमुख शसी रचक, खेलगुद प्रमुख कृष्ण कुमार सा, खेलगुद प्रमुख मुस्कान कुमारी चात्रा, प्रमुख खुश्कु कुमारी, प्रदेश शोसल मीडिया प्रमुक आशिस सिंग प्रदेश कारे समिती सदसे आकास रिवास्तो नगरमंत्री अक्षे यादो नगर समंत्री उज्जु अलतिवारी बबलू यादो शेवं गुपता चात्रा प्रमुक विशाखा कुमारी रेशन राय कृष्टना यादो बन्याडी शिव मंदिर में चल रहे नौदिवस्य श्रीश्री 108 रामचरित मानस्त नवा परायन महायग में सोमवार रात पुलिस कप्तान समित कई गनमाने लोग पहुँचे इस दोरान हरीद्वार से आई प्रवाचिका मदुश्री उपाध्याय ने संगित्मई राम कथा पर श्रधालू को खुब जुमाया महिलाए संगित्मई प्रवचन पर श्री राम की भक्ती के सागर में डुबकी लगाती दिखी मधुश्री ने कहा कि श्री राम के आदर्श हर कोई को अपनाना चाहिए बता दे कि प्रवचन वा रामलीला कारिक्रम में हजारों श्रद्धालूओं के साथ कई गनमाने लोग भी पहुच रहे है शिव मंदर बन्याडी में प्रवचन सुन्ने गिरिडी स्प अमितुरेनू, पूर्विधायक निर्वैकुमार शहबादी, दिस्प संजराना प्रेस क्लब के अध्यक्ष राकेश सिन्हा, सीसेल के पी ओ एसके सिंग, मफसिल्थाना प्रभारी कमलेश पास्वान भी पहुचे इस दोरान दी प्रवचलित कर अतीतियों ने प्रवचन कारिक्रम का शुभारम किया, इस दोरान अतीतियों का सम्मान भी किया गया, मौके पर पूर्विधायक शहबादी ने कहा कि यग से शेत्र का कल्यान होता है, कहा कि हरीद्वार से आई प्रवाचिका के प्रवचन की अम्रित वर्षा से पूरे गिरिडी की जनता लभानवित हो रही है। S.P. अमित रेनु ने पुलीस परिवार की ओर से यग के आयोजन को लेकर समीती के लोगों को शुपकामनाई दी। मेरी और से आपको बहुत बहुत सुपकामना है इस यग से और प्रबच्चन की अम्रित वर्षा से सिर्फ वडियाटी ही नहीं पुरे गिरिडी की जनता लभानवित होगी। आसा और विस्वाक के साथ कटूता नहीं आया गुर्भामना नहीं आया भी इस महाम पर्व के उसर पर ये यगत में सम्मलित हो करके मुझे जर्ब की अनुभती हो रही है और राम नमी के जैसे संबेदल सील परब पे हम लोगों को अपनी फेकता पुरे तरह से दिखानी है और सांती से सारा चीज करना है आगे बढ़ना है और गिरीडी का नाम रोशन करना है इसी अमरुक के साथ मैं आप तमाम नमुक से जैसे जान कहता हूँ धन्यवाद कहता हूँ बहुत बहुत बढ़ाई आप सभी को मेरे गृडी पुलिस परिवार के ओर से बहुत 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 शुक्कामना है आज आयोजित इस कारिक्रम के लिए जितने लोग यहां पर उपस्थित हैं मेरे प्रफ से बहुत बहुत बधाई आपको कि इस कारिकरम का योजन यहां पे खिया गया है और इस सभी लावानवित हो रहे हैं आने वाले जो त्योहार हैं राम नवी उसके लिए भी मेरे और से बहुत बहुत शुपकामना हैं आपको मैं आशा करता हूँ कि बगवान आप सभी के ऊपर कृपा रखेंगे और इस गिरिडी के पावन धर्ती पे शांती पूरवक सभी त्योहार जिस तरीके से मंते आया हैं इस तरीके से इस बार भी आप योग के सहयोग से संपन्न होंगे इस कारिकरम के लिए आप लोगों को एक बार पुना बहुत-बहुत ब दोहार में भी पुलिस के साथ रहे हैं धन्यवाद है कि निश्चित रूप से इस छित्र में सुक समरीधी आने के संखेत हैं इस तरह के भार्मिक कारियों से प्रवचन से यग्य से नकरात्मक शक्चियां खत्म होती है हम तमाम लोगों को सुख सामनाय देना चाहेंगे इस सवसर पर कि वो बीबिसे रोड इस्तित बजरंग चौक में मंदिर निर्माने हेतो भूमी पूजन विधायक सुदेवे कुमार सोनों के करकमलों से मंगलवार को संपन हुआ विधित होगी बजरंग चौक अठाड़ा समिती के अग्रापर लखन लाल बहनवाल अपने परिशर में सार्च्वनिक स्री हर्मान मंदिर निर्माने करनी के लिए भूमी उपलप्त कर रहा है मोकिय पर इन्हों ने कहा कि ये अपने स्वर्गी मातापिता के पोने स्मिती में मंदिर का निर्मान कर राएंगे पुजारी नकुल पांडे पुरे वैदिक मंदरों चार के साथ भूमी पूजन संपन कराए विधायक ने कहा कि गर्व की बात है कि वर्सों से स्चौक पहर्मान मंदिर की कमिती जो अब पूरा होने चार रहा है इसके लिए लखन लाल बनवाल एवं उनके धर्मपत्नी सरीता बनवाल का आभारी हो मौके पर अखाडा समीती के अध्याक्ष ने विधायको पुष्प गुच एवं माला पहना कर सम्मानित क्या समीती के सम्मानित गण के साथ साथ काफी संख्या में महिला पुरुष उपस्तित थे मौके पर अंजीत विश्व कर्मा दीपक शर्मा विजयर रजक सुबूत कुमार बनवाल प्रदीप गोप राजेंदरलाल बनवाल इंदरजीत लाल सुरेश बनवाल कुंदन कुमार आश्यस कुमार आधी उपस्तित थे राम नौमी को लेकर बड़ा चौक से जिला प्रिश्वास्त ने निकाला फ्लैक मार्श डिसी एस्पी समेत का यदिकारी वह अब खारी संख्या में पुलिस जवान भी रहे मौजूत इधर विबिन प्रकंजों में भी फ्लैक मार्श निकाल कर राम नौमी परविदी ववस्ता को लेकर ज्चौक की गई ही तायर रेजिस्ट्री ओफिस में जमीन रेजिस्ट्री करवाने आए कुछ लोगों ने किया हंगावा रेजिस्ट्री ओफिस करवियों पर घुस मांगने का लगाया आरो अवनी बंदक के साथ की धक्का मुख्य बिंगबाद के उचाड़ी के पास वनवी भाग की टीम ने अव्याद बोल्डर लोड हाईवा को किया चप बिंगबाद थाने को किया सपोर्ड कुलिस कर रही है चाच परताल भुपाल से भारत यात्रा पर साइकल से निकली आसा मालवी पहुची गिरड़ी इन अवल क्लब ने काजन ब्रू होटल में किया स्वागत आरके महिला कॉलेज में हुआ मोटिवेशनल स्पीश देभर के लिए भी रवाना और गिरड़ी रेल्वे स्टेशन पर माल गाड़ी से कोईला चोरी करने वाले दो लोग होई गरफतार गपता सुषना के आधार पर की गई कारवाई दोनों को अपने साथ मधुपो ले गई रेल्वे पोलिस अब लेते हैं छोटा सब्रे तब तक के लिए आप बने रहे हमारे साथ